नमस्कार, मैं जयंती आप सभी को स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Gardening with Jayanti को। आजकल हर कोई अपने घर को नेचुरल तरीके से सजाना चाहता है। इसका सबसे अच्छा तरीका है पेड़ पौधों को अपने घर में जगह देना। अगर यही पेड़ पौधे सुंदर सुंदर शेप में हो तो क्या बात है। पौधों को नए नए शेप देकर सुंदर बनाने का ट्रेंड आजकल चल रहा है। मार्केट में भी बहुत सारे डिजाइन में पौधे मिल जाते हैं, लेकिन इसका कॉस्ट बहुत होता है। तो क्यों ना हम अपने घर में ही पौधों को अलग-अलग मनचाहा शेप देकर अपनी बालकनी और गार्डन को दे एक ब्यूटीफुल लुक। जी हाँ, आज मैं बात कर रही हूँ टोपियरी के बारे में। पौधों को कटिंग, प्रूनिंग, ट्रिमिंग करके मनचाहा शेप देने का कला को टोपियरी कहते हैं। बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिससे टोपियरी बना सकते हैं। मुझे जेड प्लांट का टोपियरी बनाना बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि ये पौधा फास्ट ग्रोइंग है, बहुत ही जल्दी बुशी हो जाता है और लो मेंटेनेंस वाला पौधा है। जेड प्लांट किसी भी टाइप का सॉइल में ग्रो करता है, लेकिन सॉइल वेल ड्रेन्ड होना चाहिए। यह एक सन लविंग प्लांट है, आउटडोर में रहना पसंद करता है। वैसे तो जेड प्लांट कई प्रकार के होते हैं, लेकिन मेरे पास चार प्रकार के जेड प्लांट है। ये देखिए, इस प्लांट का पत्तियां टीयर ड्रॉप शेप के हैं। और इसे देखिए, इस प्लांट का पत्तियां हार्ट शेप के हैं। ये भी एक जेड प्लांट है। इसका पत्तियां देखिए, पत्तियां थोड़ा रफ हैं और लाइट कलर के हैं। ये भी एक बड़े-बड़े पत्तियों वाला जेड प्लांट है। किसी भी टाइप का जेड प्लांट में टोपियरी बन सकता है। मुझे हार्ट शेप लीफ वाला जेड प्लांट में टोपियरी बनाना बहुत ही पसंद है। तो आइए देर न करते हुए शुरू करते हैं इसी हार्ट शेप जेड प्लांट का टोपियरी। टोपियरी बनाने से पहले एक फ्रेम बनाना पड़ता है। ये देखिए दोस्तों, मैंने पुराना पेंट बकेट का हैंडल और आयरन वायर को लेकर एक फ्रेम बना लिया है। बहुत ही आसान है, आप सिर्फ वायर से भी इस टाइप का फ्रेम बना सकते हैं।
आप देख सकते हैं मैंने एक लो हाइट वाला फ्लैट पॉट लिया है। इसका होल्स को मैंने ढक दिया है। जो फ्रेम हमने बनाया था उसको गमले में रखेंगे और मिट्टी भरेंगे। टोपियरी के लिए जो सॉइल मिक्सचर मैंने बनाया है इसमें 30% गार्डन सॉइल के साथ 30% काउडंग कंपोस्ट, 20% कोकोपीट, 20% सैंड और 2 मुट्ठी नीम खली के पाउडर मिला हुआ है। ये कुछ जेड प्लांट का कटिंग्स है जो हम टोपियरी में लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने गमले में मिट्टी भर लिया है और ये फ्रेम कुछ अच्छी तरह से सेट हो गया है। जेड प्लांट्स के कटिंग्स को गमले के किनारे में लगाना है ताकि प्लांट जब ग्रो करेगा फ्रेम के ऊपर ही रहेगा। आप देख सकते हैं मैंने सारे जेड कटिंग्स को लगा लिया है और फ्रेम के साथ बांध भी लिया है। 4 दिन के लिए मैं इसको सेमी शेड एरिया में रखूंगी और बाद में गार्डन में धूप में रखूंगी, तब तक जब तक ये पूरा बुशी ना हो जाए। 6 महीना बीत चुका है, जेड प्लांट काफ़ी बुशी हो गया है। ये देखिए दोस्तों, कितने सारे स्टेम्स निकले हुए हैं। स्टेम का टिप को कट कर देंगे ताकि टोपियरी और भी घना दिखे। इन 6 महीनों में मैंने कई बार इसी तरह प्रूनिंग किया है। ये रहा जेड कटिंग्स जो मैंने अभी-अभी कट करके निकाला है। इसी कटिंग्स को अगर हम सिर्फ गीले सैंड में ही दबा देंगे तब भी इसमें 7 दिन में रूट निकल आएगा। मैंने इस कटिंग्स को टोपियरी में लगा दूंगी।
अब हम टोपियरी को सजाएंगे। टोपियरी सजाने के लिए मैंने लिया गणेश जी की एक मूर्ति, कुछ मार्बल स्टोन्स, बेल्स, एक पॉट। और ये देखिए मेरा टोपियरी बिल्कुल रेडी हो गया है। कुछ बेल्स मैंने पहले लगा दिया था। कैसा लगा मेरा टोपियरी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। यहाँ मैंने ब्रास पॉट में पानी भर दिया है। ये है एक्वाटिक प्लांट डकवीड। इसको मैंने पॉट में रख दिया है ताकि ये भी ग्रो करे। टोपियरी पूरा सज चुका है, बेल भी लग गया है, मूर्ति जी का स्थापना भी हो गया। और ये दोनों तरफ जेड कटिंग्स भी लग गया है, हरा भरा भी दिख रहा है और ये मार्बल स्टोन्स भी बिछा दिया है। नीचे का स्टैंड एक पुराना फिल्टर है जिसको मैंने पेंट करके इसमें वर्ली आर्ट किया है। कुछ पौधों के बीच मैंने टोपियरी को रखा है। मैंने कुछ इस तरह सजाया है, आप अपने हिसाब से और सुंदर तरीके से सजा सकते हैं।
दोस्तों, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों और रिलेटिव्स में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो में और एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी Gardening.